तो hello dosto, Sharma Ji's Garage के एक और नई video में आपका फिर से स्वागत है। तो भाई आज का सीन कुछ ऐसा हुआ है कि ये जो देख रहे हो आप, ये है मेरी क्लासिक 350 जो कि bs6 model है और इसमें एक फ़ीचर आया करता है जो कि ये side stand cut off feature, जो कि हमारे जो ये side stand है इसके जस्ट पीछे ये जो देख रहे हो आप एक sensor लगा हुआ होता है, जिससे कि हमारी बाइक जब भी हम side stand हमारी बाइक का लगा हुआ होगा तो हम जैसे ही गियर मारेंगे तो हमारी बाइक बंद हो जाएगी। तो कुछ दिन पहले मुझसे ऐसा हुआ कि यहाँ से मुझसे गलती से बाइक ज़रा नीचे से हिट हो गई, जिसकी वजह से एक ये इसका जो side stand sensor है उसके जो वायर हैं वो टूट गए और ये बिल्कुल जड़ से ही टूट चुके हैं, जिसे कि अगर मैं जोड़ना भी चाहूँ तो भी बाहर से मुश्किल ही होगा। और अगर मैं इस side stand sensor को ही चेंज कराऊँ तो करीब करीब हज़ार से दो हज़ार रुपये का ये sensor है। तो आज मैं इस video में आपको बताऊंगा कि इस sensor को मैं कै, हम कैसे repair कर सकते हैं, क्योंकि हज़ार दो हज़ार स्पेंड करना तो भाई वर्थ है नहीं। तो इसी को हम repair करेंगे अच्छे से, बिल्कुल कंपनी जैसे प्रॉपर फिटिंग के साथ ही इसको सही करेंगे। तो भाई side stand sensor जो होता है, ये फ़ीचर आजकल आपको हर bs6 bikes में देखने को मिलेगा, क्योंकि ये हमारी सेफ्टी को इन्हेंस करता है। कई बार हम side stand को लगा के भूल जाते हैं और बाइक को चलाते हैं, जिससे कि कई बार गिरने का भी डर होता है। तो ये फ़ीचर कंपनी ने इसी वजह से दिया है ताकि हम साइड जो स्टैंड है उसको लगा ना छोड़ें और जिससे कि हम हमारे साथ कोई दुर्घटना ना हो, तो इसी वजह से तो इस sensor को repair करना भी बहुत ज़रूरी है, जिससे कि हमें side stand warning का जो पता लग पाएगा। तो आज मैं इस पूरे side stand जो sensor को है पूरे अच्छे से डिटेल्ड में आपको बताऊंगा कि इसको कैसे सही करना है। ये जो मेरे साथ हुआ है ये किसी के साथ भी हो सकता है, ये बुलेट में नहीं, आजकल हर ही हर सभी बाइक्स के अंदर ये sensor दिया जाता है। तो अगर आपकी कोई भी बाइक है जिसमें कि आपके साथ ऐसा हो जाए या फिर फ्यूचर में हो सकता है, तो आप बिल्कुल इस video को देख के उसको प्रॉपर सही कर सकते हैं। तो सबसे पहले मुझे यहाँ पे एक एलन की लेनी है और एलन की से मैं यहाँ पे जो नट लग रखे हैं इस sensor में, मैं उन नट्स को खोल लूँगा एलन की से। और मैंने इस एलन की से खोलने के बाद ये पूरा sensor जो है मेरे हाथ में आ चुका है। ये इसके wire कट रखे हैं, आप देख सकते हो बिल्कुल end से ही इसके wire कट चुके हैं। अगर मैं इसको ऐसे भी जोड़ दूं तो शायद ये एक दो दिन चल जाए, पर इसका प्रॉपर तरीके से ये नहीं चल पाएगा। मुझे ऐसा कोई जुगाड़ वाला काम करना नहीं, मुझे करना है बिल्कुल प्रॉपर फिटिंग वाला काम। तो इसके लिए मैं इस sensor को अंदर से खोल के इसके wire अंदर से ही इसमें लगाऊंगा, जिससे कि ये लॉन्ग टर्म चलेगा और आगे कोई दिक्कत इसमें आएगी नहीं। और अब मैं यहाँ से इसका जो कपलर है वो मैं यहाँ से खोल लूँगा। ये रेड कलर का कपलर जो है यहाँ से मैं इसको थोड़ा सा जस्ट हल्का सा प्रेस करूँगा आगे से, इसमें एक लॉक होता है तो ये कपलर भी इसका आराम से निकल जाएगा। तो इसको थोड़ा सा प्रेस करना है हल्का सा, तो ये आराम से निकल जाएगा बिल्कुल ईजिली। यहाँ से इस पॉइंट को प्रेस करना है और ये जो है इसका कपलर निकल चुका है। अब मैं इजीली आराम से बिल्कुल तसल्ली से जो है वो काम कर पाऊँगा इसमें। यहाँ पे एक टाई ब्रेक लगी हुई है तो इसे मैं खोल लूँगा। तो अब मेरे पास दोनों वायर और सेंसर दोनों ही आ चुके हैं और अब हम करेंगे अपना काम शुरू। तो सबसे पहले इसमें जो चार आप नट देख रहे हो छोटे-छोटे, इसको हमें खोलना है। हमें पेंचकस की मदद से इसको चार चारों नट्स को हमें खोल लेना है और उसके बाद इसके अंदर जो आ, आ, उसके अंदर का काम हम चालू करेंगे। तो सबसे पहले हम इसे खोल लेते हैं। तो भाई मैंने ये नट्स खोल लिए हैं और ये देख लो आप, ये अंदर से कुछ ऐसा है। यहाँ पे कुछ छोटी सी ये लगी हुई है और जिसमें कि वायर हमारे लगे हुए हैं शोल्डर की मदद से। यहाँ पे आप देख सकते हो बिल्कुल प्रॉपर वो लगा रखा है यहाँ पे शोल्डर। तो ये मैंने खोल लिया है। अब अब मैं आपको ये दिखाता हूँ कि अंदर से ये कैसा होता है। तो अंदर से ये कुछ ऐसा होता है और ये ऐसे प्रेस होता है। side stand में हमारे ये लगा हुआ होता है और जब हम ऊपर नीचे इसको करते हैं तो ये ऐसे प्रेस अंदर बाहर की तरफ होता है। तो और ये दो, दोनों चीज़ें ऐसे लगी हुई होती हैं। ये जो आप देख रहे हो छोटी सी प्लेट जो है ये येलो कलर की सी, ये जो है इसके ऊपर लगी हुई होती है जो सेंसर के, और इसी में हमारे वायर जो है कनेक्ट होते हैं। तो हम जो ये वायर हमारे टूटे हैं हम इसी में लगाएंगे। ये मैंने रबड़ निकाल के आपको दिखा रहा हूँ बिल्कुल आपको, जिससे कि पूरा दिख सके। ये जो छोटी सी बिल्कुल प्लेट है इसमें ही हमारे वायर लगने हैं। आप देख भी सकते हो कि ये वायर कितने छोटे हो चुके हैं। अगर मैं इसमें लगाने की कोशिश करूँगा भी तो भी नहीं लगेंगे। तो मैंने अपने जो कपलर वाले जो वायर था हमारा जो, उसी को मैं यूज़ करूँगा यहाँ पे। तो मैं उन दोनों वायर्स को जो है वो अच्छे से छील लूँगा ऐसे जैसे आप देख रहे हो, और उन वायर्स को मैं इस प्लेट में अच्छे से आयरन की मदद से बिल्कुल शोल्डर कर दूँगा बढ़िया तरीके से, जिससे कि ये बिल्कुल प्रॉपर अटैच हो जाएंगे और बिल्कुल मजबूती के साथ ये लग जाएंगे इसमें। और आप अगर इसे खींचोगे भी तो भी ये इतनी जल्दी नहीं टूटने वाले। तो ये होती है बिल्कुल प्रॉपर फिटिंग इसकी, प्रॉपर काम, जिससे कि ये हमारा लॉन्ग टर्म तक चलेगा। अगर हम बाहर से इसको जोड़ देते तो शायद वो एक दो दिन से ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं चलता। अब मैंने इसमें रबड़ लगा दी है जैसे इसमें पहले लगी हुई थी।
और अब हम इसे स्टार्ट करेंगे, इसे लगा के सेंसर में, और इसे अब हम पैक करना चालू करेंगे, बंद करेंगे। जो हमारा मेन काम था वायर को जोड़ना, वो हमारा काम हो चुका है। अब मैं आपको ये दिखा रहा हूँ यहाँ पे जो ये दो पॉइंट आप देख रहे हो, मोस्ट ऑफ द टाइम्स कभी-कभी सेंसर नहीं चलते जिनके, और ना ही कोई वायर टूटे होते, तो उनमें लोग ये कर सकते हैं कि इसे खोल के ये दो पॉइंट्स को जो है वो साफ़ कर देंगे अगर, तो हो सकता है हमारा सेंसर चल जाए। कई बार इस पर कार्बन जम जाता है इसलिए। तो अब मैं इसको वापस जैसे ये पहले था बिल्कुल वैसे ही मैं इसको अब फिटिंग कर रहा हूँ, फिटिंग करना चालू कर रहा हूँ, क्योंकि हमारा काम सिर्फ वायर जोड़ने का था, क्योंकि हमारे वायर टूट चुके थे। वायर मैंने बिल्कुल बढ़िया तरीके से जोड़ ली है। अब मैं इस प्लेट को वापस इसमें लगा के, और इसके जो नट्स हैं ये हैं इसके नट्स, और इस नट्स के साथ जो है ये एक छोटा सा एक प्लेट है, छोटी सा एक लॉक है, जो कि ये वायर पे लगनी है हमारे नीचे की साइड, जिससे कि हमारे वायर एक ही जगह पे बढ़िया लॉक हो जाएंगे और खींचने पे भी वो इधर उधर नहीं होंगे। जैसे मैंने अभी लगा दिया इसको, देखो। अब मैं इसको इन नट्स को बिल्कुल टाइट कर लिया है मैंने, जिससे कि ये पूरा प्रॉपर बंद हो चुका है अब ये सेंसर पूरा का पूरा, और हमारा सेंसर पूरा एकदम रेडी है। और ये बढ़िया प्रेस कर रहा हूँ मैं इसको, तो ये बढ़िया काम भी कर रहा है। अब हमारी बारी है इस सेंसर को वापस हमारी बुलेट में लगाने का। तो ये मैं सेंसर पूरा बढ़िया तरीके से एकदम प्रॉपर फिटिंग के साथ बढ़िया करके लेके आ चुका हूँ। और अब मैं इस सेंसर को वापस side stand जो है हमारा उसके पीछे बिल्कुल ठीक ऐसे जैसे ये पहले लगा हुआ था वैसे मैं इसको लगा लेता हूँ। अभी मैंने नट लगा लिए हैं। अब मैं ये एलन की वाले जो नट है इनको बढ़िया तरीके से टाइट कर लेता हूँ, जिससे कि ये side stand sensor जो है वो बढ़िया तरीके से लग जाए और बिल्कुल भी हिले ना। पहले मैं इस side stand को लगा के देख रहा हूँ हल्का सा। अब मैंने यहाँ पे जो है एक टाई ब्रेक लगा दिया है, जिससे कि वायर जो है वो ज़्यादा ढीला ना हो, बढ़िया तरीके से टाइट हो जाए। और अब मैं इस कपलर को वापस इसके बाइक के जो वायर में है उसको लगा रहा हूँ। ये कपलर कुछ ऐसे जाएगा, अंदर हमको प्रेस करना होगा हल्का सा। ये जो है प्रेस हो चुका है, इसमें एक आवाज़ आएगी टक करके, तो ये जो है वो लॉक हो जाएगा पूरा अच्छे से। अब हम इसको, इसका जो कवर है वो उस पर ढक लेंगे और अब हम अपनी बाइक को स्टार्ट करके देखेंगे और side stand को लगा के और गियर लगाएंगे जैसे ही, तो बाइक ये बंद होनी चाहिए। अगर हमारा सेंसर सही तरीके से होगा, ठीक होगा, तो ये प्रॉपर काम करेगा। पहले मैं बुलेट को स्टार्ट कर लेता हूँ। तो भाई ये बुलेट स्टार्ट होने में थोड़ी दिक्कत दे रही है क्योंकि इसकी बैटरी थोड़ी लो है। तो ये स्टार्ट हो गई और देखो जैसे मैंने, जैसे ही मैंने इसका side stand लगाया और गियर में, तो ये तुरंत बंद हो चुकी है। इसका मतलब हमारा जो side stand sensor था वो हमने बिल्कुल बढ़िया, बिल्कुल बढ़िया तरीके से हमने उसे ठीक किया है। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना।